मॉर्निंग बच्चों, आज हम करेंगे WORKSHEET NO 46 जो कि नाइनटीन अक्टूबर के लिए बनी हुई है। ओके, आपका चैप्टर चल रहा है ऊतक, उसी चैप्टर को ये आगे समझाती है वर्कशीट। ऊतक में हमने पढ़ा था कि ऊतक कोशिकाओं के समूह को कहते हैं और ऊतक दो प्रकार के होते हैं, एक जो विभाजित होते रहते हैं मतलब विभज्योतक ऊतक, और एक होते हैं स्थायी ऊतक। और स्थायी ऊतक में भी हमने दो प्रकार पढ़ी थी पिछली वर्कशीट में, एक सरल स्थायी, ठीक है, और एक जटिल स्थायी। अब सरल स्थायी में हमने तीन टाइप पिछली वर्कशीट में देखे थे, पैरेन्काइमा जो हम पढ़ चुके हैं, पैरेन्काइमा जो जीवित जिसकी कोशिकाएं थीं और जिसमें बहुत पतली कोशिका भित्ति और उनके बीच में अंतरकोशिकीय स्थान बहुत ज़्यादा था। हमने पिछली वर्कशीट में समझा था कि जैसे कि कोशिकाएं हैं इनके बीच में अंतरकोशिकीय ये स्थान था, ठीक है ना, ये एक एक कोशिका है इस तरह से। अब आज हम पढ़ेंगे कॉलेन्काइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा। अब आप देखिए क्वेश्चन आता है कि पौधे इतने लचीले, कठोर एवं मजबूत कैसे होते हैं। अब इसका आंसर देने के लिए जिज्ञासा दीदी ने कहा, ज्ञान, जैसा कि हमने जाना कि पादपों में पैरेन्काइमा के साथ साथ कॉलेन्काइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा सरल स्थायी ऊतक भी होते हैं। तो कॉलेन्काइमा जो है वो ऊतक इतना क्या करता है, उसको लचीलापन देता है, और स्क्लेरेन्काइमा क्या होता है, कठोर और मजबूत बनाता है उनको। तो इन दोनों का विशेष गुण है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि ऊतक जो होते हैं वो अलग-अलग कार्य के लिए अलग-अलग प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो कॉलेन्काइमा है वो लचीलापन दे रहा है, फ्लेक्सिबिलिटी प्लांट को, और स्क्लेरेन्काइमा उनको कठोर और मजबूत बनाता है। तो अब हम जानते हैं कि कॉलेन्काइमा का स्ट्रक्चर कैसा होता है कि वो उसको पौधे में लचीलापन देता है। तो आप यहाँ पर देखिए चित्र, ये आपको दिखाया है कॉलेन्काइमा का आंतरिक स्ट्रक्चर, ठीक है। ये काट के इसको आपका व्यू दिखाया है कि एक एक कोशिका किस प्रकार से अरेंज है और उसके बीच में जो अंतरकोशिकीय स्थान है वो किस तरह से फिल हुआ है। तो ये मिलते क्या है, पहली बात तो ये है कि ये जो होते हैं वो पौधों में एपिडर्मिस के नीचे पर्णवृत्त में देखे जा सकते हैं। कॉलेन्काइमा एपिडर्मिस सबसे ऊपर की लेयर जो होती है एपिडर्मल, ये मैं कोशिकाएं बना रही हूँ, ये ऊपर अगर इसके कोशिका के ऊपर लेयर है, एपिडर्मल लेयर के नीचे पर्णवृत्त में होते हैं ये, और इसमें कहीं कहीं कोने आप देखेंगे तो इसमें भराव है कोनों में, ठीक है। लेकिन ये कोशिकाएं जीवित, लंबी और अनियमित ढंग से कोनों पर पैक्टिन नामक रासायनिक पदार्थ के कारण मोटी होती हैं। ये बेटा याद रखना है आपने पैक्टिन का नाम। ये पैक्टिन का जमाव, इस चित्र को बड़ा करके देखें, इसमें दिखाया है, ये देखिए ये जो लाल लाल रंग का आपको दिखाया गया है, ये है पैक्टिन। तो कोशिकाओं के, जब एक कोशिका दूसरी कोशिका, इस तरह तीसरी कोशिका जब आपस में मिलती हैं तो इनके बीच में रासायनिक पदार्थ आ जाता है, जिसे हम कहते हैं पैक्टिन, और इनके बीच का स्थान बहुत कम हो जाता है। ये क्या हो गया, अंतर हो गया पैरेन्काइमा से। पैरेन्काइमा में तो बहुत अधिक स्थान था, पीछे हमने पढ़ा था कि ये अगर कोशिकाएं पैरेन्काइमा की हैं तो इनके बीच में ये स्थान है, ये वाला, ये जो मैंने दिखाई है, ये खाली जगह स्थान होता है। परंतु यहाँ पर ये स्थान देखो, ये कैसा है, फिल्ड हो गया है। किसके कारण? एक पैक्टिन के कारण। और पौधे में लचीलेपन का जो गुण है वो इसी कारण आता है, कॉलेन्काइमा के कारण। ठीक है कि पौधे की डंडी है, ये हमारा प्लांट, ये इसकी ब्रांचेस आई इधर से निकल रही हैं। आप देखते हैं लीव कितनी भी आंधी तूफान हवा चले तो ये पौधा ऐसे ऐसे हिलता रहेगा, इसकी झूलती रहेंगी शाखाएं, पर टूट के नहीं गिरेंगी जब तक कि मौसम ना हो पतझड़ का, पत्तियां नहीं झड़ेंगी। क्यों? ये जो लचीलापन इसमें फ्लो आया वो इसी टिश्यू के कारण आता है, कॉलेन्काइमा के कारण। ठीक है, क्योंकि ये यांत्रिक सहायता दे रहा है, मीन्स हर परिस्थिति से उसको बचा रहा है। अब देखिए, ये तो हमने जाना कॉलेन्काइमा के बारे में। इसके बीच में देखो कितनी बड़ी रसधानी है, केंद्रक और कोशिका भित्ति, ये तो आप पहले भी पढ़ चुके थे, इसके स्ट्रक्चर को याद कर लेना। अब अगला टिश्यू कौन सा है जो मजबूती देगा, दृढ़ता देगा पौधे को, वो है स्क्लेरेन्काइमा। ये भी सरल स्थायी ऊतक है और इस ऊतक की परिपक्व कोशिकाएं मृत, लंबी एवं पतली। ये देखिए, ये ट्रकीड्स की फॉर्म में होता है मोस्टली। इसकी भित्ति अगर आप देखें, ये कोशिका इसकी दिखाई है, ट्रकीड दिखाई है कैसी लंबी नली की फॉर्म में। इस पर देखो कितना मोटा जमाव, ये पूरा ग्रीन कलर का जो दिखाया गया है, इसके ऊपर जो जमाव है पूरा लिग्निन का, और लिग्निन के कारण वहां पर क्या आया था पैक्टिन, यहाँ पर आया लिग्निन। लिग्निन के कारण के बीच में स्थान नहीं रहता कोशिकाओं के बीच में, और उससे क्या होता है, ये मजबूत और कठोर बनाती हैं पौधे को। और यह ऊतक तने में संवहन बंडल के समीप, पत्तों की शिराओं में तथा बीजों और फलों के कठोर छिलके में उपस्थित होता है। जितने भी फ्रूट्स के ऊपर की कोटिंग होती है वो इसी स्क्लेरेन्काइमा की हार्ड कोटिंग। आप जो नाशपाती खाते हैं उसमें बीच बीच में हार्ड हार्ड से आते हैं पार्टिकल्स जब खाते समय, तो वो भी क्या है, स्क्लेरेन्काइमा। क्योंकि ये दो प्रकार का हमने यहाँ पर देखा, दो प्रकार का रेशा और स्क्लेरेट्स। ठीक है, तो ये इसके क्या है, प्रकार हैं, मोस्टली हमें इसी फॉर्म में मिलेगा। और क्या होता है, ये जैसे पत्ती है, पत्ती की शिराओं में, ये आप पत्ती की बात करते हैं, ये वाला हिस्सा हार्ड होता है ना, ये कौन सा टिश्यू है, स्क्लेरेन्काइमा, इसकी शिराएं ये जो निकली होती हैं। ठीक है, जब कभी आप देखते हैं पत्ती को सुखाया तो पत्ती सूखने के बाद उसका ये वाला पोर्शन तो गल जाता है, लेकिन ये पोर्शन हार्ड वाला ये आपको दिखता रहता है स्केलेटन की फॉर्म में। क्यों? क्योंकि ये किससे बना हुआ है, ये बना हुआ है स्क्लेरेन्काइमा से, ये याद रखिएगा। अब क्वेश्चन देखिए कि पैरेन्काइमा के अतिरिक्त दो और सरल स्थायी ऊतकों के नाम बताइए। तो ये दोनों आ गए आपके, कॉलेनकाइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, स्क्लेरेन्काइमा ऊतक पौधों में कहाँ उपस्थित होता है और इसका क्या कार्य है? तो अभी हमने पढ़ा कि यह ऊतक तने में संवहन बंडल के समीप, पत्तों की शिराओं में तथा बीजों और फलों के कठोर छिलके में उपस्थित होता है। ये क्वेश्चन कई बार आ जाता है, तो आप यहाँ से याद कर लीजिए, डायरेक्टली भी आ सकता है, इनडायरेक्टली भी, है ना। कार्य क्या है? कार्य तो यही है क्योंकि कठोर टिश्यू है इसलिए कठोरता और स्थिर उसको बनाएगा पौधे को और मजबूती देगा। फिर देखिए स्क्लेरेन्काइमा ऊतक में कोशिकाओं की भित्ति मोटी क्यों हो जाती है? थर्ड क्वेश्चन है ये, क्यों हो जाती है? क्योंकि उसमें लिग्निन नामक रासायनिक पदार्थ जमा हो जाता है, जिस कारण उसकी परत मोटी हो जाती है और आंतरिक स्थान नहीं बचता। क्लियर? कॉलेनकाइमा ऊतक पौधों में कहाँ उपस्थित होता है, इसका क्या कार्य है? तो कॉलेनकाइमा कहाँ मिलेगा? ये हमेशा पौधों में एपिडर्मिस के नीचे पर्णवृत्त में देखा जा सकता है और कार्य क्या होता है? ये पौधे को यांत्रिक सहायता प्रदान करता है, लचीलापन देता है पौधों में, ठीक है। जो भी लचीलापन है वो इसी के कारण आता है। क्लियर? अब देखिए लास्ट क्वेश्चन, स्क्लेरेन्काइमा और कॉलेनकाइमा ऊतक में अंतर स्पष्ट, वो आप यहाँ से कर लेंगे। स्क्लेरेन्काइमा और कॉलेनकाइमा में पूछे हैं तो यहाँ से देखकर आप लिख देंगे कि ये पौधों में कहाँ उपस्थित है, एक उनकी स्थिति बता दो दोनों की। ये कहाँ होता है? ये है ऊतक जो है वो संवहन बंडल के समीप, पत्तों की शिराओं में, ये सब पॉइंट यहाँ से आप कोई भी लिख सकते हैं। इसकी कोशिकाएं जीवित, लंबी, अनियमित ढंग से, ये बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस आएगा कि पैक्टिन का जमाव होता है जिसके कारण रिक्त स्थान बहुत कम होता है कोशिका के बीच में, परंतु यहाँ पर बिल्कुल ही स्थान नहीं बचता क्योंकि लिग्निन नामक रासायनिक पदार्थ वहाँ पर जमा हो जाता है। ये अंतर देंगे आप, और ये यांत्रिक सहायता प्रदान करता है और ये पौधे को मजबूती देता है। ठीक है, क्लियर। अब पूरा आपने ये आपके यहाँ पर सरल स्थायी ऊतक खत्म हो जाते हैं। एक प्रकार आपने पिछली वर्कशीट में पढ़ा था पैरेन्काइमा, आज हमने पढ़ लिया कॉलेनकाइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा। क्लियर? अच्छे से क्वेश्चन टाइम कर लेना बेटा। थैंक यू बेटा।